Jagannath मंदिर के अंदर से आती है रहस्यमयी आवाजें, कभी रोने की तो कभी चीखने की। घूमती रहती है एक रहस्यमयी परछाई। कभी शेर दिखता है तो कभी एक कुत्ता, तो कभी एक सुंदर नारी। परंतु ब्रह्म परिवर्तन के समय मंदिर के अंदर केवल एक विशेष सेवकों का दल ही उपस्थित रहता है, बाकी अन्य किसी को भी अंदर जाने की अनुमति नहीं है।
जय और पराजय का विचार छोड़ के कर्तव्य पर ध्यान दो, डर अपने आप दूर हो जाएगा।
ब्रह्म परिवर्तन की रात संपूर्ण पूरी शहर को अंधकार कर दिया जाता है, टोटल ब्लैकआउट। उस रात भक्त आंखों में आंसू लिए एक दीपक जलाकर शोक मनाते हैं। महाप्रभु जगन्नाथ प्रत्येक ओडिया परिवार के मुखिया हैं। आज भी ओडिशा में जब कोई विवाह करता है तो अपने विवाह का निमंत्रण पत्र सर्वप्रथम महाप्रभु जगन्नाथ जी को देता है। भक्त एवं भगवान का एक अनोखा संबंध। ब्रह्म परिवर्तन की रात एक विशेष सेवकों का दल जगन्नाथ मंदिर में प्रवेश करता है, जिसके बाद मंदिर के सभी द्वार बंद कर दिए जाते हैं। इस दल में उपस्थित रहते हैं कुछ दैतापति सेवक जो ब्रह्म परिवर्तन करते हैं, कुछ पुजारी, कुछ पारंपरिक पहरेदार जो हाथों में सोने एवं चांदी के तलवार लिए पूरे ब्रह्म परिवर्तन प्रक्रिया के समय दल के सभी सदस्यों की सुरक्षा करते हैं। ऐसा इसीलिए क्योंकि ब्रह्म परिवर्तन की रात जब मंदिर के सभी द्वार बंद हो जाते हैं, तभी अंदर से आती है अजीब अजीब आवाजें, कभी एक नारी के रोने की आवाज तो कभी चीखने की। एक बड़ी सी डरावनी परछाई घूमती रहती है। दल के सदस्यों को कभी शेर दिखता है तो कभी एक कुत्ता। सेवकों के अनुसार पुराने विग्रहों से ब्रह्म पदार्थ को निकालने के बाद जब विग्रहों को समाधि देने के लिए कोयली वैकुंठ में लिया जाता है, तब चंडी चामुंडा योगिनीगण अत्यंत उत्तेजित हो जाते हैं। पत्थर की मूर्तियां अपने आप बोलने लग जाती हैं। सफेद साड़ी पहन एक नारी बार बार दल के सदस्यों का रास्ता रोक देती है। एक स्वतंत्र मंत्र के द्वारा दल के मुखिया उन्हें शांत करते हैं एवं सभी विग्रहों को समाधि दे दी जाती है। वो रात उस सेवक दल के लिए परीक्षा की रात होती है। ये सब बातें खुद उसी दल के सदस्यों ने कही है, जिनके इंटरव्यू का वीडियो ओडिया भाषा में यूट्यूब पर अनेकों समाचार चैनल्स पे मौजूद है।
ब्रह्म ही जीवन है। प्रत्येक मनुष्य के अंदर जैसे आत्मा है, वैसे ही महाप्रभु Jagannath जी के अंदर है ब्रह्म यानी परमात्मा। इसी कारण महाप्रभु जगन्नाथ पृथ्वी पर कलयुग के एकमात्र जीवित भगवान हैं, जो भक्त की पुकार सुनते हैं, जो भक्त का इच्छा पूरा करते हैं। जब भी कोई भक्त महाप्रभु के निकट जाता है, एक अदृश्य ऊर्जा या शक्ति को अनुभव करता है। वो अदृश्य ऊर्जा या शक्ति उस ब्रह्म पदार्थ से ही आती है। परंतु ये ब्रह्म पदार्थ आखिर है क्या? ब्रह्म पदार्थ को खाली आंखों से देखने पर मनुष्य अंधा हो जाता है, यानी ये पदार्थ तेज एवं शक्तिशाली किरणें छोड़ती है। ब्रह्म पदार्थ को स्पर्श करने से पूर्व हाथों में लाल कपड़ा बांधकर एक विशेष लेप लगाया जाता है, यानी ये पदार्थ रेडियो एक्टिव हो सकती है। ब्रह्म पदार्थ को पुराने विग्रह से निकालकर नए विग्रह में स्थानांतरित किया जाता है, यानी ये पदार्थ तरल या सूक्ष्म नहीं बल्कि ठोस है। जो भी व्यक्ति ब्रह्म पदार्थ को छूता है, कुछ ही महीनों के अंदर उसकी मृत्यु हो जाती है। ठीक वैसे जैसे एक व्यक्ति हाई डोज ऑफ रेडिएशन के कारण मरता है। भगवान ऊर्जा लेते नहीं, देते हैं। एक आर्क रिएक्टर भी ऊर्जा लेता नहीं, देता है। तो क्या ब्रह्म पदार्थ असल में एक पुरातन यानी एंशिएंट आर्क रिएक्टर है? विचार तो आप ही को करना पड़ेगा। विचार करने से पूर्व चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि मैं प्रतिदिन शाम के साढ़े छह बजे आता हूं केवल आप ही के लिए। जय जगन्नाथ, जय पंचसखा, जय हिंद।